एपिसोड की शुरुआत में पहले का दिखाता है जहाँ पर उसका फादर अपने दोस्त से बात कर रहा था तो मून जाके सो जाती है। फिर देखते हैं कि दोनों झगड़ते रहते हैं। इसी झगड़े के बीच में उसका दोस्त पहाड़ से गिर जाता है। फिर मून का फादर मून को आके बोलता है कि परसों तुम पुलिस स्टेशन जाना और बोलना कि पहाड़ पर तुम्हारे फादर मर गए हैं, तुम्हें जिंदा रहने के लिए मुझे मरना होगा, बोलकर चला जाता है। फिर मून जाती है, लाश देखकर कंफर्म भी बोल देती है कि हाँ ये मेरे फादर है करके। फिर प्रेजेंट का दिखाता है जहाँ मून अपने फादर से इतने दिन बाद मिलकर इमोशनल हो जाती है और वहाँ से जाने लगती, तब उसका फादर उसे रोकता है। फिर ऑफिसर बे किलो को आके बताता है कि इंजेक्शन की छानबीन तो चल रही है बट अभी तक कंपनी शांत लग रही है। तो शीन बोलती है कि हो सकता है चॉय चाहता है कि उसके फादर की डेथ पूरी मीडिया में लीक ना हो करके, या फिर ये भी हो सकता है कि वही युंजे को ऑर्डर दिया होगा अपने बाप को मारने के लिए, इसलिए मुझे तो गड़बड़ लग रही है, तुम उसका केस नहीं लड़ना मून। फिर पहले का दिखाता है मून समझ जाती है कि जो आदमी उस दिन मरा था वो असल में युंजे का बाप था। उसका फादर बोलता है कि वो सब एक्सीडेंट था एंड ओल्ड मैन को भी मैं हमेशा की तरह इंजेक्शन दे रहा था उनकी जान बचाने के लिए, बट पता नहीं अचानक से क्या हो गया। तभी युंजे आके वो लोग को ज्वाइन करती और बोलती है अपने फादर से वापस मिलके कैसा लग रहा है। फिर पहले का दिखाता है जहाँ पर युंजे का फादर उसको बोलकर जाता है कि अपने दोस्त से मिलने जा रहा हूँ तो मेरा इंतज़ार करना, मैं जल्दी आ जाऊँगा। बट एक दिन से ज़्यादा हो जाता है, इंतज़ार करती रहती है बट उसका फादर कभी नहीं आता है। फिर उसको बाद में पता चलता है कि उसका फादर मर गया है एंड उसके बदले मून का फादर जी रहा है, इसलिए वो मून के फादर को अपना फादर बनाती है और उससे सारे काम भी करवाती है। फिर वो मून को बोलती है जब तुमने लाश की पहचान करने बोले थे तब तुम मुझे जानबूझकर हाँ बोली थी, बट असल में तुम अपने फादर को अभी तक ढूंढ रही हो। ये सब सुनकर मून को नहीं समझता है कि वो क्या करे, तो वो बोलती है कि बस मेरे फादर को रिप्रेजेंट करके उन्हें गुनहगार साबित करो। उधर पुलिस स्टेशन में दोजिन गवाही देता है कि हाँ वो जो आदमी इंजेक्शन दे रहा था वो एकदम कांप रहा था। तभी वहाँ चा भी आता है गवाही देने के लिए। वो तो पहले मना कर रहा था कि नहीं दूंगा, बट अब वो देने आता है। फिर ऑफिसर कुछ काम के लिए जाता है तो चा दोजिन को बोलता है कि तुम अपनी बेटी को ढूंढ लिए हो तो यहाँ क्या कर रहे हो, जाओ। वो बोलता है कि मैं बस देखना चाहता था कि मेरी बेटी खुश है या नहीं है, दूर से ही उसको देख लिया हूँ। फिर दोजिन पूछता है कि तेसी हुई क्यों, मैं क्यों नहीं, लगता है तुम्हें मुझ जैसे क्रिमिनल का आइडेंटिटी नहीं लेना चाहते थे। वो बोलता है कि हाँ सही बोले, बट ये मत भूलो तेसु को तुम ही मुझसे मिलाए थे। इसी बात पर दोजिन उसको मारता है, पुलिस ऑफिसर उन लोगों को रोकता है। फिर चाह गवाही देता है कि मैं अपने घर जा रहा था तभी मैं बाजू वाले घर में जाकर देखा था। फिर वहाँ पर रखे हुए पेपर पर देखता है कि उस आदमी का अटॉर्नी मून है, तो वहाँ जाता है और उनको बोलता है कि पहचाने पहचाने लग रहे हो, मैं ये गवाही दे दूंगा कि आपका कोई इरादा नहीं था मारने का, आप बस ये बोल देना कि आपको ऑर्डर मिला था चॉइस से, इसलिए आपने वो किए। एंड यूंजे थी जो इंजेक्शन सब देखती थी, बट वो बोलता है कि मुझे कोई ऑर्डर नहीं मिला है। चाह बोलता है कि तुम इतने हद तक क्यों जा रहे हो, मुझे मालूम है चेयरमैन को मारकर तुम्हें कोई फ़ायदा नहीं है, मैं तुम्हारे वकील मून का हस्बैंड हूँ, मुझ पर भरोसा रखो।
बट वो चला जाता है। चा जेल में गया था मिलने, ये खबर युंजे को मिल जाती है। इधर मून अपने घर जाती है, देखती है कि लाइट चालू है तो बॉम्ब को बाहर रोक के अंदर जाती है चेक करने। देखती है कि चा को एक फ़ोटो मिली है जिससे वो समझ जाता है कि वो फादर युंजे का नहीं बल्कि मून का फादर है। फिर वो मून को बोलता है कि मैंने पुलिस स्टेशन में देखा कि युंजे की फादर को तुम रिप्रेजेंट कर रही हो, इसलिए मैं गया था उससे मिलने। एंड वो जिस नज़र से मुझे देख रहा था मुझे कुछ खटका। फिर मैं आके चेक किया तो मुझे सब सवाल का जवाब इस फोटो से मिल गया। तुम तो पहले ही बहुत ज़्यादा ही दुखी थी अपने फादर के जाने की वजह से, तो क्या वो सब एक्टिंग थी? क्या स्कैम करना तुम्हारे खानदान में ही है? तुम दोनों ने मिलकर हमारी फैमिली को धोखा दिए हो। मून बोलती है कि तुम अभी ऐसी पोजीशन में नहीं हो कि किसी को जज कर सको। चा धमकी देता है कि मैं विटनेस हूँ, अगर मैं गवाही दूंगा तो तुम्हारे फादर कभी बाहर नहीं निकल पाएंगे, इसलिए उसको बाहर निकाल के युंजे को अंदर जेल में डालो। ये भी तो तुम ही चाहती थी ना। फिर उसके जाने के बाद दोजिन उसको मैसेज करता है कि चा युंजे के फादर से मिलने जेल गया था। जब मून पूछती है कि तुम्हें चा का लोकेशन के बारे में कैसे पता चला, तब दोजिन बता देता है कि वो उसका लोकेशन ट्रैक कर रहा है, क्योंकि वो भी नहीं चाहता है कि उसके आसपास के जितने लोग भी हैं चा के हाथ से मरे। फिर वो बताता है कि उसको जैसे ही पता चला कि फ्री में घर दे रहा है चा की फाउंडेशन, तो वो तेसु को उधर भेजा था ज़बरदस्ती, बट बेचारा बेवजह मारा गया। फिर मून युंजो को जाके बोलती है कि चा फादर को बोला सारा इल्ज़ाम तुम पे थोप के प्रोबेशन में निकल जाने। फिर वो ओल्ड मैन की मेडिकल रिकॉर्ड मांग कर चली जाती है वहाँ से अपने फादर से मिलने। वो बोलता है कि युंजे कोई भी हद तक जा सकती है, इसलिए तुम यहीं पर रुक जाओ। बट मून डिसाइड करती है कि सबके सामने सच लेकर आएगी, इसलिए आखिरी बार अपने फादर से पूछती है क्या आपने सही में ओल्ड मैन को नहीं मारे? वो बोलता नहीं। फिर दिखाता है कि उसके फादर को बीच बीच में मून की खबर मिलती रहती थी, इसलिए वो मून से दूर रहने लगा सोच के ताकि उसकी ज़िंदगी ख़राब ना हो। उधर चा अपने फादर को सब कुछ बता देता है कि मून का फादर जिंदा है। उसका फादर ये सुन के शॉक हो जाता है और घबरा भी जाता है। तब चा बोलता है कि तैयार रहिए, हो सकता है कि मामला बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए। मैं कोशिश करूँगा कि युंजे को अरेस्ट करवाने का ताकि उससे पहले मैं 80 बिलियन ले सकूँ। यहाँ ये लोग सब खाते रहते हैं। उसमें ऑफिसर बोलता है कि ओल्ड मैन का सारा मेडिकेशन युंजे संभालती थी, अब उसने जानबूझकर मारी है या फिर गलती से, वो तो पूरा पोस्टमार्टम करने के बाद ही पता चलेगा। दोजिन बोलता है कि सबसे अजीब बात तो ये है कि चाहे गुनहगार युंजे हो या फिर उसका फादर, उसने मून को केस लड़ने दी है। तब मून सच सच बता देती है कि वो युंजे का फादर नहीं बल्कि उसका फादर है एंड वो उसको गुनहगार साबित करने वाली है। शिन थोड़ा गुस्से में रहती है कि ऐसे इंसान जो तुम्हें इतने साल पहले ही छोड़ दिया और तुम्हारे लिए सिर्फ उधार पीछे छोड़कर चला गया था, ऐसे इंसान तो स्ट्रेंजर हुआ, मतलब तुमने पहले किसी और इंसान को अपना फादर बोली थी, ये सब के बावजूद तुम उनके लिए लड़ना चाहती हो। गुस्से में शीन और ऑफिसर चले जाते हैं। तब दोजिन उसको समझाता है कि सबसे गलतियां होती है। मुन बोलती है कि वो गलती नहीं थी, मुझे पता था गलत है और मैं तब भी की।
तब दोजिन बोलता है कि कोई बात नहीं, अगर तुम चाहो तो सब कुछ सही कर सकती हो। ये सब सुनकर मून को अच्छा लगता है। उधर चाह जाता है यूंजे से मिलने। चाह उसको पूछता है कि शुरू से ही तुम्हारा टारगेट मून थी ना, मैं तो बस तुम्हारा एक जरिया था ताकि तुम मून से बदला ले सको, तुम्हारा प्रायोरिटी पैसा भी नहीं है ना। तब वो बोलती है कि मैं तुम्हें वो सब कुछ दूंगी जो तुम चाहते हो, तुम पूरा पैसा निकाल सकते हो अस्सी बिलियन, बस तुम्हें एक छोटा सा काम करना होगा, मेरे फादर का विटनेस बन के आना है और तुमको बस ये बोलना है कि उसने ही ओल्ड मैन को मारा है करके। ये सुनकर फिर वो जाता है मून से मिलने एंड उसको बोलता है कि मैं यूंजे से मिला था। मून बोलती है कि तुम्हें अगर गवाही देनी है तो दो, बट मैं भी साबित कर दूंगी तुम्हारी गवाही कोई काम की नहीं है। वो बोलता है कि ऐसा करोगी तो तुम्हें भी तकलीफ होगी। वो बोलती है कि वैसे भी हम जंग में उतरी हूँ तो बिना जख्म के तो बाहर नहीं निकल सकती। वो बोलता है कि बॉम्ब को क्या होगा। वो बोलती है कि झूठी फिक्र मत दिखाओ और वहाँ से चली जाती है। चाह देखता है कि बॉम्ब मुझसे बात नहीं कर रही है तो किसी को कॉल करके बोलता है कि हमें जल्दी ही बॉम्ब को लेकर निकलना होगा। उधर मून घर पर केस के बारे में देखती रहती है। इधर शिन को रिपोर्ट मिलती है कि वो जो दवा उसके फादर ने दिया था उसमें ही कुछ दूसरी दवा थी, तो मून के लिए बहुत मुश्किल होगा अपने फादर को गुनहगार साबित करने का। फिर शिन जाकर मून को भी बता देती है कि थोड़ा संभल के रहना, हो सकता है कि वो गुनहगार साबित ना हो। फिर ऑफिसर बेग उसको उसके फादर का केस ढूंढ के देते हैं एंड ये भी बताते हैं कि पाँच साल पहले यूंजे भी केस फाइल की रिक्वेस्ट की थी। तब मून देखती है कि उसमें लिखा है कि यूंजे के फादर की मौत पानी में डूबने की वजह से हुआ है क्योंकि उस दिन हाई टाइड हुआ था एंड उनके पॉकेट से वॉलेट मिला था जिससे उसकी पहचान हुई थी। फिर वो अपने फादर से पूछती है, आपने बोले थे कि एक्सीडेंट में वो नीचे गिर गए थे इसलिए उनकी मौत हो गई थी, बट रिपोर्ट में दिखा रहा है कि पानी में डूबने की वजह से मौत हुई थी, तो आपका वॉलेट उनके पास कैसे गया? जब हमारे घर पर आए थे तब आपने प्लान कर लिए थे क्या उनको मारने का? तो वो बोलता है कि नहीं, ऐसा नहीं है। फिर पहले का दिखाता है जहाँ पर ऊपर से गिरने के बाद उनका फादर देखता है कि वो मर रहा है तो अपना वॉलेट उसके पॉकेट में डाल के पानी में ढके दे देता है एंड वो इंतज़ार करता है जब तक वो मर ना जाए। एंड उसका फादर बोलता है कि ये मेरी गलती थी। मून बोलती है आपकी एक गलती और मेरा एक झूठ की वजह से इंसान मर गया है। फिर वो घर जाती है तो यूंजे का घर देख के याद आता है उसको कि बेचारी यूंजे ने बचपन में बहुत कुछ झेली है। उनको उसके लिए बुरा लगता है तो वो घुटनों पर बैठ के उसकी घर की तरफ उसको सॉरी बोलती है। फिर यूंजे अपने फादर के कबर पर जाकर बोलती है कि पापा थोड़ा और इंतज़ार करिए, आपका नाम आपको जल्दी ही मिल जाएगा। फिर केस का ट्रायल शुरू होता है। मून शुरू में ही बोल देती है कि इनने गुनाह कबूल कर लिए हैं कि इनने ही ओल्ड मैन को मारे हैं। फिर जज को बोलती है कि इनका नाम जयपिल नहीं है बल्कि ये मेरे फादर हैं एंड इनने ही पच्चीस साल पहले यूंजे के फादर को मारे हैं जानबूझकर एंड उसकी आइडेंटिटी लेकर ही जी रहे थे। फिर वो सॉरी बोलती है यूंजे को। फिर पहले का दिखाता है जामुन अपने फादर को बोलती है कि मैं आपको ओल्ड मैन का मर्डर भी प्रूव कर देती हूँ क्योंकि हम कुछ भी करेंगे यूंजे हमें नहीं छोड़ने वाली है एंड वो हमें मर्डरर बना के ही रहेगी, इसलिए अपनी गलती मानिए, मुझे छोड़कर जाने की एंड गुनाह कबूल करके सज़ा लीजिए।
यूंजे देखती है इतने आसानी से सब कुछ हो जाता है तो चिल्ला के मून को बोलती है कि ये मत सोचना कि तुम सिर्फ माफ़ी मांग कर रह सकती हो। एंड यहीं पे एपिसोड खत्म हो जाता है। आगे देखते हैं कि यूंजे मून को बर्बाद करने के लिए और क्या क्या करती है।
तो नेक्स्ट एपिसोड देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें। अगर ड्रामा अच्छा लग रहा हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। बाय, टेक केयर।